अध्यवयम, महाकवी भास विरचित अस्य, स्वप्न वासवदत्त मितिनाटक अस्य, सस्थांके अश्टादश श्लोक विशय पठिस्या महा श्लोकी अस्मिन, राजा, उत्थाप्य, योगान धरायनं प्रती, अनेन प्रकारेन भनती, यत, मित्योन मादेश्च युद्धेश्च, शास्त्र द्रिष्टेश्च मंत्रिताही, भवध्यत्न ही खलूवयम, मज्यमानाह, समुद्रिताह, उनस्च तावत्ष्रुयताम, मित्योन मादेश्च युद्धेश्च, शास्त्र द्रिष्टेश्च मंत्रिताही, भवध्यत्न ही खलूवयम, मज्यमानाह समुद्रिताह पुनस्रुयता मिध्योनमातैश्च युद्धैश्च शास्त्र द्रिष्टैश्च मंत्रितैही भवध्यत्नही खलूवयम मज्यमानह समुद्रिताह अयंकलू अष्टादस संध्यात्मकाह श्लोकाह राजा श्लोके अस्मिन भवणती यत मिध्योनमादैही मिध्याहा कतनही युद्ध ही, युद्ध क्षेत्र ही, शत्रुबी ही सहा, रिपुबी ही सहा, शास्त्र द्रिष्ट ही, शास्त्र पथा, इत्यर्ध ही, शास्त्राण मोधत ही, येते भवध्यत्र ही, भवताः प्रयास ही, वयंखलू, यथार्थत हा, मज्यमान हा, विपत्य सागरे, निमज्जन्त हा, समुद्रित हा, रक्षित हा, उत्तोलित हा, अस्य संस्क्रेत व्याख्याने न प्रकारिन भवती यत मिध्योण माद ही मिध्या असत्या हा उनमादा हा तई ही मिध्योण माद ही कपटोन माद चेश्टी तई ही कपटस्च उनमादस्च कपटोन मादे तव चेष्टिता ही कपटोन मादे चेष्टिता ही युद्धा ही समरही शत्र विह साहा युद्धा ही इति भावाः शास्त्र द्रिष्टा ही शास्त्रान मोधिता ही मंत्राभी ही उपदेशे वहते भवध्यतन ही भवता प्रयास ही उ अस्य हिंद्याम अर्था है आपने पागल किसी बनावटी चस्टाओं युद्ध तता शास्त्र सम्मत प्रामर्शों एवं प्रेत्नों द्वारानी संदे विपत्ती सागर में डूबते हुए हमें उबा रहा है अधुना योगंदरायनहा कथाती यत स्वाभी स्वामी भाग्यानौं स्वामी भाग्यानाम अनुगंतारों वयं हम तो स्वामी के भागी के पीछे पीछे चलते हैं अधमावती संस्कृत भाषयाम नयवदती यतो ही स्त्रियाह संस्कृत भाषयाम नयवदंती कदाचि दभी इती नच्ट शास्त्र वचन ही अधमावती कथयाती अम्महे अयाकु इयम अये सही जन समुदा आरेन अजानंती ये अधिककंदो समुदारों ता सीसेन पसाधेमीन संस्कृत भाषयाम अस्याह प्राकृत भाषया अनवाधानेन प्रकारेन भावती अहो आर्या खलुईयम आर्ये सकी जन समुदा चारेन आजनंत्या अधिक्रानताह समुदा चाराह तच्छेन प्रसाधेमीन पदमावती हिंद्याम कथेयती अहा ये तो आर्या पुझ दीदी हैं दीदी अनजाने में मैंने सक्षी कासा व्यवहार करके सिष्टा चार का उलंगन किया है अतहा सिर्जुका करक्षमा मांगती हूँ वासवदत्ता भनती पदमावती मों थाय उट्टेई उट्टेई अभी है अथिसाम नाम सरीरम अवरा दै पदमावती को उठा कर उठो सुहागिन उठो या चक्का धन बना हुआ मेरा शरीर ही अपराधी है पदमावती भनती अनुगई दव्द मी मैं अनुगरिहिता हूँ राजा कहता है वयस्य योगंधरायन द्यव्यपन एकाब कृता थे बुद्धी ही मित्र योगंदरायन महारानी को हटाने से तुम्हारा क्याताद परिया था योगंदरायन अधुना कतया थी कोशामभी मात्रम परिपाले आमी थी योगंदरायन अधुना कतया थी इंद्याम केवला कोशामभी परिया मारा दिकार रह गया था राजा अथ पदमावत्या हस्ते किम न्यास करणम राजा कहता है कि अच्छा पदमावत्य के हाथ धरोर रखने का क्या कारण था अधुना योगंदर आयना भणती पुष्पक बद्रादि भी ही आदेश कैई ही आदिष्टा स्वामिनो देवी भविश्यती थी पुष्पक बद्रादि जोतिश्यों ने भविश्य मानी की थी कि पदमावती महराज की रानी वनेंगी राजा इदम अपी रुमन्वता ज्यातम क्या यह भी रुमन्यवान को ज्यात था योगंधरायन अधुना कतयती स्वामिन सर्वे रेव ज्यातम योगंधरायन महराज सभी को ज्यात था राजा अहो शठहा खलू रुमन्यवान अरे रुमन्यवान तो बड़ा दुष्ट है योगंधरायन अधुना भनती स्वामिन देव्याहा कुशल निवेदनार्थम देव प्रतिनिवार्थतम अत्रभावान रेभ्यो अत्रभवतीच योगंधरा इन महराज महरानी की कुशल निवेदन के लिए आज ही पुझ रेभ्य और पुझ निया वसंधरा लोट जाएं अतात पुनहें अपने इस्थान पर वापिश चले जाएं जो वासवदत्था की धाय थी उन्हें अपने स्थान पर चली जाएं राजा अधुना कतयाती न न सर्वं एवं वयंश याश्यामो देव्या पदमावत्या सहां योगंदरा राजा कहते हैं नहीं-नहीं हम सभी लोग देवी पदमावती के सहित ह जायेंगे योगंदराय नहां अधुना भनती यद आज्यापयति श्वामी योगंदराय नहां जैसी महराज की आज्या अधुना अच्य अव्याक्रनात्मक्ति पन्याम खलू स्वामी भग्यानाम स्वामी नहा भग्यानी तेशाम स्वामी भग्यानाम सस्थी तदपुरुशाह समासाह सकी जन समुदाचारेन सकी जनोपचिताह समुदाचाराह आविधवे सो भग्यवती नविदवा आविदवा तव ते आविदवे नईय तत पुरुशाह अर्थिस्वगं याचकाह योगन धराय नस्य धनाह धनम अर्थिनह स्वम इती अर्थिस्वम आदेशिकही इती आदेशे न चरती इती आंग उपसर्ग पुरो का दिस दातो ठक प्रत्याह आधेशिकाह तैही आधेशिकाही अनेन प्रकारेन संगमव भवती राजा उदयनस्य पदमावत्या सह तथाच वासवदत्त सह इहावदेयम यत संस्कत नाटके नियमों भर्तते यत नाटकम संस्कत नाटकानी सुखान्तानी भवितव्यानी प्रायह संस्कृत नाटकानी सुखान्तानी एव भवंती उरुभंगम इते नाटकम अत्र अपवादो एव वर्तते। योनान देशिय नाटकातु सुखान्तानी एव भवंती तदवत अंगल भाशायाम अपी नाटकानी दुखान्तानी एव भवंती किन्तुन संस्कृत साहित्ते प्रायह सर्वानी नाटकानी एव सुखान्तानी एव भवंती उरुभंगम अस्य अपवादो वर्तते। धन्यवाद आखा